Hello everyone, this is Vishakha, welcome back to our YouTube channel. देखो, एज अ स्टूडेंट क्या आप भी फील करते हो कि मैं कॉलेज में जाके अर्न करूँ, कुछ नहीं तो मतलब लाइक ये नहीं कि एकदम फुल टाइम वर्क करूँ, पार्ट टाइम ही जॉब करूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं कौन सा पार्ट टाइम जॉब करूँ। तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको दस तरीके का जॉब बताऊंगी जो आप कॉलेज के अंदर पढ़ाई के साथ साथ वो भी मैनेज कर सकते हो। साथ ही साथ अगर बच्चे सोचेंगे मैम मेरे अंदर तो ये स्किल्स नहीं है, वो स्किल्स नहीं है, मुझसे ये नहीं होगा, तो मैं उनके लिए भी बताऊंगी जिनके पास कुछ भी स्किल्स नहीं है। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई भी स्लाइड मिस मत कीजिएगा। मुझे पता है कि कॉलेज के अंदर बच्चों को नीड होती है पैसों की, वो चाहते हैं कि अपने पेरेंट के ऊपर बोझ ना बने। काइंड ऑफ ठीक है, वो कॉलेज के फ़ीस भरते हैं, लेकिन फिर भी अपनी नीड होती है जिनके लिए कॉल करने में, पेरेंट्स को कॉल करके बोलने में कि मम्मा मुझे पैसा दे दो, पापा मुझे पैसा दे दो, अच्छा नहीं लगता। वो सोचते हैं कि काश मेरे पास भी एक पार्ट टाइम जॉब होता तो मैं पढ़ाई के साथ साथ उसको भी मैनेज कर सकता। तो आज मैं आपको बताऊंगी ten ways to make money as a student. तो चलिए शुरू करते हैं। अगर मैं पहले बात करूँ, देखो how to earn money in college, पहला क्वेश्चन तो आपके मन में यही आता है कि कॉलेज के अंदर में हम कैसे पैसे कमाएं। Secondly, what to do a part time job, part time job में क्या करें ऐसा। Is it possible to earn money while studying? Obviously है। अगर आप कमाओगे तो आपको पैसे की कदर समझ में आएगी, टाइम मैनेजमेंट समझ में आएगा, साथ ही साथ वैल्यू ऑफ स्मॉल मनी वो चीज़ समझ में आएगी कि हाँ भैया छोटे छोटे जो अमाउंट होते हैं वो कितने वैल्यूएबल होते हैं अगर आप अर्ली एज में अर्न कर रहे हो तो। साथ ही साथ आपको अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी समझ में आएगी और साथ ही आप धीरे धीरे करके टाइम मैनेजमेंट करना भी सीख जाओगे पढ़ाई के साथ साथ कि अर्न कैसे करें। तो पहला अगर हम बात करें तो सबसे पहले होता है राइट एन ई बुक। अब कहोगे ma'am write an e book is it that much easy? Yes obviously ये बहुत ईजी है अगर आपको लिखना आता है तो। देखो आजकल बहुत सारे टूल्स हैं, इतना लोड लेने वाली चीज़ नहीं है। कुछ भी अगर आपको आता है कि हाँ ये चीज़ कर सकता हूँ मैं, तो बिल्कुल करो, क्योंकि ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करते हैं, साथ ही साथ आपको सिर्फ लिखने के पैसे देते हैं और आपकी चीज़ें पब्लिश करते हैं। बस कुछ नहीं, आप चैट जीपीटी का, एआई का यूज़ करके अच्छा कंटेंट क्रिएट कर सकते हो ई बुक के लिए। और कौन कौन से प्लेटफॉर्म है जो पब्लिश कर सकती है आपका, तो draft to digital, Smashwords and Amazon K D P, ये तीन प्लेटफॉर्म है जो आपका ई बुक ला सकती है। और साथ ही साथ आपको हर बुक पे पब्लिश करने पे एड्स करवा के, अपनी बुक की एड्स करवा के उस पर भी पैसे अर्न कर सकते हो। ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ स्मॉल अमाउंट ही करोगे, लेकिन धीरे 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 करके वो चीज़ें बढ़ेगी। तो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है आपके ट्वेल्थ के बाद के लिए। और सेकंड हम बात करें तो सेकंड आपका फ्रीलांसिंग। एज आई से कि फ्रीलांसर जॉब इज़ मतलब लाइक कि हर बच्चा करना चाहता है, लेकिन स्किल्स होने चाहिए इसके लिए। देखो स्किल्स कुछ ऐसा नहीं है कि आप बचपन से सीख के आते हो, कुछ ना कुछ खुद बड़े होके सीखना पड़ता है। तो फ्रीलांसिंग के अंदर में आप जैसे वेब डेवलपर बन सकते हो, ऐप डेवलपिंग कर सकते हो, video editing, thumbnail creator, content creator कर सकते हो। मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप फ्रीलांसिंग के तौर पे कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको नीड है कि भैया आओ मेरे लिए काम करो। एज अ क्रिएटर मैं बात करूँ तो हमें भी रहती है कि हमें वीडियो एडिटर चाहिए होती है, हम फ्रीलांसर ही हायर करते हैं, थंबनेल डिज़ाइनर कर सकते हैं, थंबनेल डिज़ाइनर हायर करते हैं। साथ ही साथ ग्राफिक डिज़ाइनर, अगर ग्राफिक डिज़ाइनर आप सीख लेते हो तीन से चार महीना में तो आप उससे बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हो।
एज if now कि अगर अभी आप दस से पंद्रह हज़ार कमा रहे हो, अगर आप सेटल हो जाते हो उसी चीज़ में तो धीरे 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 करके आप अच्छी अर्न कर सकते हो इससे। तो फ्रीलांसर के ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, आप देख सकते हो, मैंने आपको दे रखा है, जैसे टॉपटेल हो गया, गुरु हो गया, Fiverr, freelancer, people per hour, Upwork. अब ये सब वेबसाइट आपको खुद एक्सप्लोर करने पड़ेंगे। मैंने आपको एटलीस्ट वेबसाइट का नाम बता दिया है, वहाँ जाके आप रजिस्टर्ड करके आप देख सकते हो, अपने स्किल के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो, अपनी सर्विसेज वहाँ सेल कर सकते हो। बहुत सारे बच्चे हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक अपनी स्किल्स के सर्विसेज बेचते हैं भैया, लिटरली। आप फाइवर पे जाके एक बार चेकआउट करना, वहाँ आपको पता चलेगा कि अगर आप वेब डेवलपर हो तो वहाँ के नीश पे जाके आप चेक कर सकते हो कि कितने में ये बना के बेचते हैं, तो आपको यकीन नहीं होगा, लिटरली यकीन नहीं होगा, पाँच से दस हज़ार में बेचते हैं और उनके पास ऑर्डर्स आते हैं। तो ये कहाँ से होगा? तो ये आपको खुद ही करना पड़ेगा, मैं तो एक ज़रिया हूँ बताने का, तो आपको सोचना पड़ेगा। तो हमारा दूसरा हो गया फ्रीलांसिंग, जो ऑप्शन में ले सकते हैं। साथ ही साथ उसके बाद हम देखें तो होमवर्क हेल्प वेबसाइट। अब आप कहोगे मैम हमारा तो खुद का होमवर्क होता नहीं है तो इसमें क्या हेल्प करें? अरे बिल्कुल कर सकते हो, ऐसे बहुत सारे वेबसाइट है जहाँ जाके आप दूसरे बच्चों की हेल्प कर सकते हो होमवर्क में। आपने ब्रेनली देखा होगा जिसमें क्वेश्चंस आते हैं, आ, कोई आंसर करने वाला रहता है तो पर आंसर उनको पे मिलता है, मतलब पेमेंट मिलता है उसी आंसर्स के अकॉर्डिंग। तो वहाँ जाके आप इनरोल कर सकते हो खुद को। जैसे ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन है या वेबसाइट है, जैसे कोर्स ईगल हो गया, कोर्स हीरो हो गया, ब्रेनली हो गया, चेग हो गया, इस पर जाके आप देख सकते हो। आपको खुद ही यकीन नहीं होगा कि मैं दूसरों का होमवर्क करके, मतलब पता है कि अपना खुद का होमवर्क करके तो आप अर्न नहीं कर सकते हो, लेकिन इतना तो होगा ना कि दूसरों का होमवर्क करके मैं अर्न कर सकता हूँ। तो ये ऐसे कुछ वेबसाइट्स के नेम है जो मैंने दे रखे हैं, आप वहाँ जाके एक्सप्लोर कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। फोर्थ नंबर पर अगर मैं बात करूँ तो ऑनलाइन पेड टास्क। अब ऑनलाइन पेड टास्क क्या होता है, देखो कुछ वेबसाइट है, जैसे हो गया आपका क्लिक वर्कर हो गया, सर्वे जंकी हो गया, आपको वहाँ पे कुछ नहीं करना होता है। बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनको चाहिए होता है कि हमारा फीडबैक दे, हमारी सर्विस फील करे या डेटा एंट्री दे, बस इतनी ही वर्क रहती है। और इसके लिए भी आपको फाइव से टेन थाउजेंड रुपीज़ मिलती है। तो आप इस वेबसाइट पे भी जाके इनरोल कर सकते हो, देख सकते हो कि आपके अकॉर्डिंग इस पर क्या जॉब है, ठीक है। चलो अगर हम बात करें फिफ्थ नंबर की, तो फिफ्थ नंबर आता है आपका कंटेंट क्रिएटर। अगर आपके अंदर बहुत अच्छे स्किल्स है, अगर आप आर्ट अच्छा करते हो, म्यूज़िक अच्छा गाते हो, व्लॉगिंग करने का स्किल है, या कुछ भी जिम्नास्टिक हो, योगा कर सकते हो, कुकिंग स्किल्स है, तो भैया किस बात की देरी। अगर आपके पास टाइम है, मतलब ये नहीं कह रही हूँ कि पूरे टाइम इस पर लगे रहो, फोर टू फाइव आवर्स अगर आपके पास टाइम है ट्वेंटी फोर आवर्स में, तो बिल्कुल करो भैया। ये डिजिटली आजकल इतना, आप, आप खुद ही देखो, अब आपको कुछ सीखना रहता है तो कहाँ जाते हो, यूट्यूब पे, सीधे यूट्यूब पे जाके सर्च करते हो। तो क्यों ना आप खुद का ही बना लो अगर आपके अंदर स्किल्स है। अगर आपको कुकिंग आती है तो अपनी कुकिंग चैनल क्रिएट कर लो। I know I know कि बहुत टाइम लगता है चीज़ों को ग्रो करने में, पर आपका टाइम और डेडिकेशन आपका रिजल्ट शो करता है। आप ब्लॉगिंग कर सकते हो, सेल्फ हेल्प कर सकते हो, एनिमेशन कर सकते हो, इंटरटेनमेंट कर सकते हो, कुकिंग, प्रोडक्ट रिव्यूज़ दे सकते हो, gym, finance, yoga, tech, art, ऐसी चीज़ें कंटेंट क्रिएटर के तौर पे बना सकते हो। तो ये आपका बेस्ट ऑप्शन होता है और इससे अच्छी अर्निंग आती है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपका एक महीना में, दो महीना में आ जाएगा, एक साल दो साल लगता है ग्रो करने में, पर अगर आप चीज़ों को रेगुलरली फॉलो कर रहे हो, डेडिकेशन के साथ कर रहे हो, तो आप बहुत ह्यूज अमाउंट इसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। चलो अगर हम आगे बात करें सिक्स नंबर पे आता है आपका एफिलिएट मार्केट। आपने सुना होगा बहुत कि मुझसे कि एफिलिएट मार्केटिंग करता हूँ, एफिलिएट मार्केट। तो एफिलिएट मार्केटिंग होता क्या है? देखो यहाँ कुछ नहीं होता है, बस आपको जैसे ये प्रोवाइड करता है क्रिएट अमेजॉन एफिलिएट, जो हमारा अमेजॉन एसोसिएट्स है, बस कुछ नहीं, आपको अगर आपके सोशल मीडिया पे हैंडल पे थोड़े भी फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा है, मतलब थोड़े भी है, अगर आपको लगता है कि हाँ इस फॉलोअर्स से मैं अपनी चीज़ें मतलब कहीं से उठा के कोई प्रोडक्ट मैं बेच सकता हूँ, तो बस कुछ नहीं करना होता, आपको वहाँ से अपनी एफिलिएट मतलब चीज़ों को लेके लिंक डाल के उसको सेल करना होता है, उसके अकॉर्डिंग आपको पैसे मिलते हैं। तो सिर्फ एक चीज़ नहीं, आप दस से पंद्रह चीज़ें सेल करके भी वहाँ से पैसे अर्न कर सकते हो। तो ये एक बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म है आपकी एफिलिएट मार्केट के लिए, create Amazon affiliate Amazon associates का, ठीक है। नेक्स्ट हम सेवन नंबर पर बात करें तो डोमेन फ्लिपिंग। अब डोमेन फ्लिपिंग क्या होता है, यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा क्योंकि बहुत बच्चों को नहीं पता होगा कि डोमेन क्या होता है, तो मैं क्लियर कर देती हूँ। अब जैसे आ, मेरी कंपनी है, मैं मुझे अपनी कंपनी के लिए एक ईमेल ख़रीदना है। आपने कंपनी का ईमेल देखा होगा समथिंग डॉट कॉम। अब मेरी कंपनी का नाम है मान लो कि सोशल ट्रेंड्स डॉट कॉम। अब मुझे ये डोमेन ख़रीदना है अपने लिए। अब ये डोमेन ऑलरेडी किसी ने ले रखा है और वो बेच रहा है, और जो अगर मुझे ये डोमेन मिलता तो मुश्किल से मुझे छः सौ सात सौ में ये डोमेन मिल जाता, लेकिन वो डोमेन इस बंदे ने खरीद रखा है और ये बंदा जो बेच रहा है डोमेन कम से कम बीस से पच्चीस हज़ार में ये डोमेन बेच रहा है। तो यही चीज़ है आपका डोमेन फ्लिपिंग। बस इसके लिए आपको थोड़ा सा एक्टिव रहना पड़ेगा। अब जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे देती हूँ, जैसे अनुष्का शर्मा का एक अनुष्का शर्मा एंड विराट कोहली का बेटा है अकाय कोहली, तो आपने देखा कि उसका नाम कितना जल्दी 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 एकदम वायरल हो रहा था। अब उसी में किसी ने भी, किसी बंदे ने भी अगर अकाय कोहली के नाम का अकाय कोहली डॉट कॉम के नाम से अगर डोमेन लिया होगा तो आज के टाइम में वो राजा होगा, क्योंकि वो बेचेगा ही लाखों में उसको। तो बस यही चीज़ है बस, लेकिन इसके लिए थोड़ा अपडेट रहना पड़ेगा कि क्या चीज़ मार्केट में नीड है। तो इसके लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, जैसे हॉस्टिंगर्स पे आप खरीद सकते हो, गो डैडी डॉट कॉम पे बेच के खरीद सकते हो, ब्लू होस्ट हो गया, ड्रीम होस्ट हो गया, इसके अलावा और भी वेबसाइट है उस पर आप जाके एक्सप्लोर कर सकते हो। तो ये एक बेटर ऑप्शन है आपके लिए यूज़ अर्निंग के लिए। तो आगे हम बात करें एट्थ नंबर पर। अब देखो कुछ चीज़ें ना कम्युनिकेशन बेस्ड होती है, आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश आनी ही चाहिए। अगर आप स्टूडेंट हो तो बिल्कुल आनी चाहिए, नहीं तो बिना लैंग्वेज के तो काम नहीं चलेगा भैया। अगर आप कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करते हो तो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है आपके कॉलेज लाइफ के लिए, क्योंकि आपको इस पर ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ता है, छः घंटे की शिफ्टिंग होती है इस पर जाके। अब कस्टमर सर्विस में क्या होता है, अब कस्टमर केयर आपको तो पता होगा ना, जैसे हम अगर रिचार्ज नहीं करवाते अपने फ़ोन को तो हमारे इधर कॉल आती है, मैम आपका ये आ, ये आपका रिचार्ज खत्म हो गया, तो वो कौन करते हैं, वो ऐसे ही लोग रहते हैं जो कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो उसकी जॉब भी आप कर सकते हो। इसके लिए भी बहुत सारी कंपनी है जो हायर करती है, एयरटेल हो गई, जियो हो गई, स्विगी है, जोमेटो है। साथ ही साथ ईमेल और चैट करना भी आना चाहिए आपको। अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है तो भैया आपको तो बहुत अच्छा अमाउंट मिलेगा, मतलब बीस से तीस हज़ार वो देंगे। और अगर थोड़ा मीडियम है तो हो सकता है दस से पंद्रह हज़ार में कहेंगे कि भैया कर लो, लेकिन अगर आप कॉलेज लाइफ में भी अगर दस से पंद्रह हज़ार आपको मिल रहा है तो बहुत बड़ी बात है। तो एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है आपके जॉब के लिए after twelfth, customer care. Next हम बात करें सेल्स एग्जीक्यूटिव। अब सेल्स एग्जीक्यूटिव की बात करें तो सेल्स एग्जीक्यूटिव में जैसे आप किसी का प्रोडक्ट लेके वो बेच रहे हो, मतलब कुछ मार्केट से उठाया कम दामों में और वो चीज़ें बेच रहे हो, या फिर ऑनलाइन ही कोई सर्विस है जो आपको सेल करना है, इतने में उठाया और इतने में सेल करना है आपको, तो ये हो गया आपका सेल्स एग्जीक्यूटिव का जॉब। ये भी बहुत बढ़िया जॉब हो सकता है आपके लिए अगर आपके अंदर थोड़ी भी पोटेंशियल है इस चीज़ों को लेके। चलो अब ये तो बात हो गई सारे स्किल्स वालों की। अब आप कहोगे कि मैम हमारे अंदर तो कुछ भी स्किल्स नहीं, अब हम क्या करेंगे? तो देखो बच्चों, ऐसा कुछ नहीं होता है कि किसी अंदर कोई स्किल्स नहीं होता है। आप पढ़ रहे हो तो आपके अंदर पढ़ाने का भी पोटेंशियल होगा। किसी बच्चों को आर्ट्स में इंटरेस्ट होगा, जिनको आर्ट बहुत अच्छा आता होगा, म्यूज़िक अच्छा आता होगा, डांस अच्छा होता हो। अच्छा चलो ये सब भी नहीं आता हो लेकिन पढ़ा तो सकते हो। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको बीटेक के स्टूडेंट को पढ़ाना है या डॉक्टर बनने वाले स्टूडेंट को पढ़ाना है, नहीं, आप सिक्स सेवन के बच्चों को, नाइन टेंथ के बच्चों को पढ़ा सकते हो। तो, तो इसके अलावा होम ट्यूटर भी आपका बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। होम ट्यूटर में आप अच्छी अर्निंग कर सकते हो। अगर आप बच्चे होगे तो आपको पता होगा कि आप जब ट्यूशन पढ़ते होगे तो आपको पता होगा कि आपके पेरेंट्स कितना पे करते हैं, तीन से चार हज़ार पर मंथ, हार्डली तीन से चार हज़ार पर स्टूडेंट। और टाइम कितना देता है टीचर? एक घंटा। अगर आपको महीने का मतलब अगर महीने में अगर आप संडे को छोड़ के जाओ और हर दिन एक एक घंटा पढ़ाओ और उसके लिए आपको चार हज़ार रुपये मिल रहा है सिर्फ एक स्टूडेंट का, और वैसे ही आप अगर आप दस स्टूडेंट को पढ़ा लेते हो तीन से चार हज़ार में, तो कितना अच्छा अर्निंग कर सकते हो। साथ ही साथ आपका टाइम भी बचेगा। अगर आपके अंदर कोई स्किल्स भी नहीं है तो पढ़ाने की स्किल्स तो बिल्कुल होनी चाहिए। तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। और मुझे सबसे अच्छा, ये जितने भी चीज़ें बताई है, सबसे अच्छा मुझे ये लगता है कि भैया कुछ नहीं आता है तो पढ़ा लो। तो ये था हमारा ten ways to earn money as a student. मैंने आपको बताया दस तरीके कि कैसे कैसे आप पैसे कमा सकते हो, और ये आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या चूज़ करते हो as a freelancer, as a home tutor, वो आप पे डिपेंड करता है। तो चलो, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Have a good day, bye bye.